Hello friends, welcome back to my channel. My name is Ankur Mendiratta. दोस्तों, सबसे पहले आप सभी लोगों को स्वतंत्रता दिवस की, इंडिपेंडेंस डे की बहुत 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 शुभकामनाएं। और दोस्तों आज मैं बहुत खुश हूं क्योंकि यार karthikeya2 मूवी को जो फिनोमिनल रिस्पांस मिल रहा है, पब्लिक का प्यार मिल रहा है ना, वो एकदम अलग लेवल पे है यार। इसको कहते हैं the power of content, content की ताकत। अगर आप कुछ अच्छा और रियल दिखाएंगे तो पब्लिक पागल हो जाती है और वो डिमांड करती है कि हमें मूवी देखनी है। और भाई इसका फायदा हुआ है, मेकर्स ने इसके शो इंक्रीज किए हैं, खासकर हिंदी बेल्ट में बहुत बहुत अच्छे तरीके से। चलो यार अब हम बात करते हैं फिल्म के बजट की, फिल्म को अभी तक कितना कलेक्शन कर चुकी है और किस किस तरीके से इसने अभी हिंदी में शोज बढ़ाए हैं। और मैं कुछ स्क्रीनशॉट शेयर करूंगा, उससे आपको आइडिया लगेगा कि कैसे हाउसफुल जा रहे हैं, खासकर दिल्ली एनसीआर में शोज। यार अगर मैं बात करूं फिल्म के बजट की, तो फिल्म का बजट है मात्र 15 करोड़ रुपए, जो कि फिल्म के गूगल पर विकीपीडिया पेज पर दिखाया गया है। और अभी तक इसने पहले दिन इसने कलेक्ट किया था 5.8 करोड़ और हिंदी बेल्ट से आया था सिर्फ 8 लाख रुपए। दूसरे दिन टोटल कलेक्शन आया 8.78 करोड़ रुपए और हिंदी बेल्ट से आया 25 लाख रुपए, मतलब 3 टाइम्स इंक्रीज कलेक्शन में। इससे पता लगता है कि हिंदी बेल्ट में भाई साहब बहुत ज्यादा क्रेज है। और अब मैं सुबह आज देख रहा था ऐसे ही बुक माई शो पर, ओ भाई साहब क्या शोज फुल जा रहे हैं दिल्ली एनसीआर में। मेरी एरिया में एक भी शो नहीं था, आज मेरे एरिया में शोज की भरमार है। भाई मैं कहता हूं वो लोग जो मैसेज कर रहे थे यार हम कहाँ देखें कहाँ देखें, अब आपके शहर में आ चुकी है फिल्म, जाइए और देखिए। ऑलमोस्ट 300 शोज बढ़ाए गए हैं हिंदी बेल्ट में। अब मैं बताता हूं किस किस सिटी में कितने शोज बढ़ाए गए हैं। देखो भाई, दिल्ली में बढ़े हैं 38, पुणे में बढ़े हैं 60, मुंबई में बढ़े हैं 73 शोज, अहमदाबाद में 41, वडोदरा में 18, सूरत में 45, इतने लेवल पर शोज बढ़ा गए हैं। लखनऊ में 10, मतलब कि पब्लिक इसको इतना प्यार दे रही है, इतना प्यार दे रही है। मेकर्स को भी नहीं उम्मीद थी कि यार ये फिल्म हमारा इतना धमाल मचाएगी। और मैं कहना चाहता हूं यार, अगर आप सच्चाई देखना चाहते हैं कृष्ण भगवान की, तो यार जाइए, इस फिल्म को मिस मत कीजिए, क्योंकि इसको मिस किया तो आपने बहुत कुछ मिस कर देंगे। ब्लॉकबस्टर मूवी है, ब्लॉकबस्टर रिस्पॉन्स है, आप कुछ सीख कर आएंगे घर पर। यार जाइए, इंडिपेंडेंस डे है, छुट्टी का दिन है, धमाल मचा दीजिए ताकि जबरदस्त कलेक्शन आए। बस यार यही बताना था वीडियो में, कुछ अच्छा लगा तो चलो सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thanks for watching.